जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, two pipe function simultaneously a tank is fill in twelve hour. यानी कि यहाँ पर दे रखा है कि भाई ए और जो बी जो है वो इस टैंक को भरने में क्या लेते हैं, ट्वेल्व आवर लेते हैं। फिर इसने कहा कि भाई जो pipe A, one pipe can fill the tank ten hour faster than the other one, other one how many hour does the faster pipe alone to fill the tank. तो इसमें क्या कहा है भाई दोनों मिलकर कितना बारह भरते हैं और जो एक पाइप है वो दूसरे पाइप से कितना टेन आवर फास्टर है। तो इसको हम ऑप्शन की हेल्प भी कर सकते हैं। माना मैंने कि ये ए है और ये मेरे पास बी है, तो अगर मैंने माना कि भाई जो ऑप्शन ए उठाया मैंने कि भाई जो मेरा जो फास्टर पाइप है वो ट्वेंटी, ट्वेंटी लेगा, तो ये टाइम कितना लेगा, थर्टी आवर लेगा। क्यों? क्योंकि जिसकी एफिश-, जिसकी, जिसका टाइम ज़्यादा, जिसका टाइम ज़्यादा होगा वो कम स्पीड से भरता है और जिसका टाइम कम होगा वो ज़्यादा स्पीड से भरता है। इसका मतलब इन दोनों का एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम कितना है मेरे पास सिक्सटी, और ये कितना हो जाएगा, ये टू लीटर और ये थ्री लीटर। अगर ये ए और बी के टोटल टैंक को मैं अगर इन दोनों की एफिशिएंसी से डिवाइड करूँ फाइव, और अगर वो इक्वल आ जाता है ट्वेल्व के बराबर जो मुझे दिया हुआ है, तो इसका मतलब कि मेरा जो आंसर होगा मेरा वही होगा, यानी ऑप्शन ए होगा। चलिए इसे दूसरे तरीके से समझते हैं एक बार और। यहाँ पर दे रखा है ए इजकल टू में क्या है मेरे पास में, और एक बी दे रखा है, ये एक्स क्या लेता है, एक्स आवर लेता है, तो ये कितना लेगा, एक्स प्लस का टेन आवर लेगा। इन दोनों का एलसीएम निकालेंगे तो एक्स और ये एक्स प्लस का टेन लेगा, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये मेरे पास कितना आ जाएगा, एक्स यूनिट, और ये कितना आ जाएगा, एक्स प्लस का टेन यूनिट आ जाएगा। अब ये दोनों से काम कराना मुझे ए प्लस बी से कराना है, तो इसका मतलब क्या है, एक्स का स्क्वायर प्लस का टेन एक्स अपॉन में टोटल वर्क है, तो टोटल एफिशिएंसी डिवाइड करेगा टू एक्स प्लस का टेन, तो बराबर में टेन कितना दिया मुझे, ट्वेल्व आवर, तो ट्वेल्व आवर के बराबर रख दीजिए। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर एक्स हो जाएगा, प्लस का कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी हो जाएगा, इजकल टू कितना हो जाएगा, एक्स का स्क्वायर और प्लस का टेन एक्स हो जाएगा। इधर भेज दीजिए उधर भेज दीजिए, एक्स स्क्वायर को हमेशा पॉजिटिव रखना है, माइनस का कितना फोर्टीन एक्स हो जाएगा और माइनस का वन ट्वेंटी हो जाएगा, इजकल टू में जीरो। तो फैक्टर तोड़ेंगे तो ये एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस का कितना हो जाएगा ट्वेंटी एक्स हो जाएगा, और ये प्लस का कितना हो जाएगा सिक्स एक्स हो जाएगा, माइनस का वन ट्वेंटी हो जाएगा। यहाँ से निकालें कॉमन तो एक्स माइनस का कितना हो जाएगा आपके पास ट्वेंटी हो जाएगा आपका ये, यहाँ से प्लस का सिक्स निकलेगा तो ये एक्स माइनस का ट्वेंटी हो जाएगा, इसका टू जीरो। तो देखिए एक्स जो है, एक्स एक आएगी वैल्यू मेरी माइनस सिक्स, तो ये तो मुझे चाहिए नहीं, इनवैलिड है, तो दूसरी वैल्यू आएगी मेरे पास में एक्स इक्वल टू ट्वेंटी, यानी कि इसकी वैल्यू को यहाँ रखेंगे तो ये ट्वेंटी लेगा, इसको रखेंगे तो यहाँ थर्टी लेगा, यानी कि बी जो है वो ट्वेंटी, ट्वेंटी जो आवर लेता है इस टैंक को फिल करने में, और बी ए जो है वो थर्टी आवर लेता है, तो इसका मतलब फास्टर वन कौन होगा, जो टाइम कम लेगा, यानी कि ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।